अले बाबू का जा रहा है गुन गुन बच्चा का जा रहा है उतर देखो डुडुडुडुडुडुडुडुडुडुडुडुडुडुडुडुडुडुडुडुडुडुडुडुडुडुडुडुडुडुडुडुडुडुडुडुडुडुडुडुड चारों तरफ देख रही है यह दोस्तु हमारा ट्रेवल है हलदवानी से दहरादून का पार्ट सेकंड है जिसमें फर्स टाइम अनाया दहरादून जा रहे है तो आप लोग इसको देखें इंजॉय करें गुन-गुन देखिए अनाया लेट चुकी है अपने सीट में और कि ट्रेन में वह जूला जूल रही है है ना बाबू कि इसको बहुत अच्छा लग रहा है शांती के साथ तो ऐसा कभी घर पे लेटी नहीं है इतना शांती के साथ है ना बाबू खुश हो तुम खुश हो तो दोस्तों डीनर करेंगे हम लोग और देखिए आप पहचानी य ऐटी तेस्टी ये गोभी की सब्जी एक्चली कीमा टायब का बनाया है गोभी को और आलू भी एसमें और इसमें पराथें अब मैडम जी खाना शुरू कर दिये सका श्रह जाता है किसको जाते आशा मुझे इसका श्रह जाता है ने खाना बढ़ाओ बहुत टेश्टी मैंने खाना बनाएं तो आदश भाई नहीं खा रहे हैं क्या आदश भाई करके आए अभी थोड़ी देर में खाएंगे भाई दैनिश के साथ तो हम लोग खाना खा रहे हैं दोस्तों फड़ा फट से अनाय अपना खाना खा करके लेट चुकिए खेल रही है यह हमारे बाई डैनी जिनका बेश भी संतिजार हो रहा था तो भाई आ चुके हैं देखिए हमारे बाई डैनी प्रेसलोग ब्रदर यह क्या बच्चों के लिए पसामान लेकर चल ले हैं देखिए दोस्तों शादी से पहले-पहले तयादी है यह यह पबजी वळा है क्या मैमी पोको पैंज डाइपर लेकर के गूम रहे हैं दुकान साथ में अच्छा चुके हैं जिनका हम इंतजार कर रहे थे तो कैसा रा ब्रदर अभी तक का आपका सफर तो कापी अच्छा था था इस अब यह प्र शुरूरी किया थेंक यू ब्रदर एक्चली हम मजाक कर रहे तो यह जो लेकर के आए भाई डैनिश तो यह हम नहीं बोला था भाई को लेकर आने के लिए अनाय के लिए देखिए अनाय सो चुकी है तो यह लेकर है तो आगे का सफर देखते हैं खुशनुमा होगा ब्रदर के साथ देखिए खाना खाने के बाद अंगूर खाया जा रहा है भर ब्रबर कर के कीमा खा भी बड़ी हो रहा है बड़ी हो रहा है पराठे के साथ कीमा खा रहा है बाई डैनिश तो बाई डैनिश से हम मिल चुके हैं बड़ीया तरीक से कीमा खा जा रहा है कीमा की दावत उड़ाई जा रही है देखिए अनाया अनाया हम लोगों को देखते वे उठ चुकी ह कोद में सो रही थी विचारी उड़ गई है मुरादाबाद रेल्वे स्टेशन पे आपका स्वागत है फोन चीना जाएगा फोड़ा दूर अखिये खिर्की से हम लोग दोस्तों मुरादाबाद रेल्वे सेशन पहुंच चुके हैं रात के साड़े ग्यारा बज़ रहे हैं और हमारी बीटी हमारी बीटिया जगी हुई है गुन-गुन इता देखो गुन-गुन के देखिये आखो में बिलकुल भी नीद नहीं है तो देख रही है लुट ले रही है सफर का अबारे भाई लोग सो चुके हैं अंधेरा हो चुका है एक भाई उपर है एक भाई दर है आगे का सफर रहेगा भी तीन घंटे का अनाया देख रही है सो अब मिलते हैं डायरेक्ट तहरा दून में सुबह सड़े चार बजे तब तक के लिए गुड नाइट सो दोस्तो रात के भाई बज चुके हैं और दीख यह अनाया को इसको बिलकुल भी नीद नहीं आ रही है दून में टें के अंदर देख रही है अनाया को काफी रोई और उसको बहुत ज़्यादा पसीना भी हो गया है वह उसको बहुत अलग सा लग रहा है जीव सा लग रहा है बिल्कुल नहीं सोना चाहरी है ना आशा सो पाई ना अनाया सो रही है नहीं सोगी नहीं सोना है देखे रात के ढाई बजे कैसे टुकुर टुकुर आंखों से देख रही है बड़े बड़े आंखों को बाबू पापा को देखो नहीं सोना है तो फर्स्ट टाइम उसका ट्रेवल्व्ल है jak लाहीं कि व्र्स टाइब 성का्ट जर्नी कर green से तो उसको काफी धिक्कत हो रही है कि ट्रेइन हिय सारे लोह को ज्यूऊ त। रही है तो उसको बहुत अजीब सा लग रहा है बाबू गुद मॉनिंग हो गया अब तो तो लगता है देहरादुन जाकर के ही यह सोएगी हम सुभे साड़े चार पांच बजे तक पहुंच जाएंगे अपने डेस्टिनेशन तक फिर हम सो जाएंगे सो दोस्तो अभी 2.45 हुए हैं और हम लोग अभी हरीद्वार स्टेशन में हैं देखिए सो यह हरीद्वार है देख सकते हैं बाहर यह पूरा हरीद्वार है बाहर काफी ठंडी हवा चल रही है बहुत ठंडी ठंडी हवा चल रही ह muttu जिल्ड हवा चल रही है कल बारिश होय WITH यह करौद तो हरीद्वार स्टेशन में अभी हम लोग है देखिएन अनाया अनाया को एक हमारे साथ जो को पैसेंजर हैं को प्यार करते हुए बिलकुल नहीं सोई ए बिलकुल नहीं सोई है घू कॉपाइली हम लोग दहरादून पहुँच के हैं सब लोग उठ चुके हैं और अभी काफी रात है सब ब्रदर कहां चलेगे हमारे भाई डैनिश करीवन अभी एक घंटा और लगेगा हमें और साड़े पांच बजे हम पहुंच जाएंगे और जा करके हम सीधे सो जाएंगे खोळ लगे और साधा मैंक अप्छ देखियू अनाया अनाया देखो इसदर देखो एक अनाया विलकुल ठेकी हुई है अब लोगने हैंसे च्छलेंगे बाहरा ऑटो लेंगे परहु है गाड़ी अला इस हम मिल इसे आस जरी सकते एन पड़ेगार केशा ये तोड़नी कौतह फ आई आई एक को चल लिए स्वचालिट सीधिया नहीं चल रही है तो यह नहीं चल रही है ख़राब हो चुकी है हम चड़ चल के आ रहे तो रेले टेशन से बाहर हम लोग आ चुके हैं अब यहां से देखेंगे ओला या फिर आटो हेलो फ्रेंद्स, फाइनली हम लोग पहुंच चुके हैं, देहरा दून और देखिए, अनाया कि तनी खुश नजर आ रही है, देखिए, अनाया, ट्रेन में बिल्कुल भी बात मी जा आ पारे थी, और हम लोग फाइनली अभी पहुंच चुके हैं, सुवे के सबाब पांच हो बोले भी नहीं चाहा है, और यह देखिए, यह देखिए, यह देखिए, यह देखिए, यह देखिए यह सोई नहीं पटिखिए, जैसे इस घर में देखा इसने, तो ट्रेवल तो अच्छा रहा, लेकिन अनाया के लिए थोड़ा से दिखा रहा है, अभी तुम खुश हो, देखो, देखो, कितना खुश हो रही अभी, ट्रेन में तो रोए जा रही थी, रोए जा रही थी, रोए जा रही थी, है ना बाबला, सो गाइज हम लोग अब रेस्ट करेंगे और दिन में दिखाएंगे कि हम लोग कहां कहां जाते हैं वहां का ब्लॉग बना के हैना अना है हैना दिगे अना है कुछ जी ओके बाइ